अगर मार्केट स्टैंडर्ड है ten thousand five hundred dollars, मैंने कर दिया nine thousand five hundred dollars, जय माता दी हो जाएगी। हाय एवरीवन, जय हिंद, जय भारत, जय माता दी। This is Chief Engineer Praneet Mehta, Director GMD Academy. Welcome to my YouTube channel Merchant Navy Decoded. और आज का वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि मैं बात करने वाला हूं third officer, second officer, third engineer की सैलरीज कम क्यों हो रही हैं। बिल्कुल सही बात है। 2009 में when I was a fourth engineer my salary was 3500 US dollars. 2011 में when I was a third engineer my salary was 4500 US dollars. और आज की डेट में a fourth engineer is working at a salary of even 2400 US dollars. A third engineer is working at a salary of 34, 3500, even 3800 US dollars. This is what I'm talking about, good management, big management shipping companies. So the question is, sir, rather than salary increasing, salary कम क्यों हो रही है? देखो, पहली चीज मैं बोल दूं कि मैं यहाँ पर किसी की साइड पे नहीं, not your side, not mine side, not the ship owner side, but perspective देना जरूरी है। तो first way of relief is कि भैया 3500 यूएस डॉलर जब मुझे मिलते थे उस टाइम पे डॉलर का रेट था चालीस बयालीस रुपए, forty forty two rupees. Today it is 78 rupees. Yes, inflation has caught up, but still the salary is good enough. Cop it? If you are not satisfied with this part, then मैं एक रीजन दे सकता हूं कि क्या हो रहा है मार्केट के अंदर। सी, आप मानिए ना मानिए, शिपिंग इज अ बिजनेस। जो वहां पर बैठे हैं वो भी बिजनेस कर रहे हैं प्रॉफिट्स कमाने के लिए, चाहे वो शिप ओनर है जिसने जहाज लिया है करोड़ों रुपए का, सोचता है कि यार ये मुझे करोड़ों कमा के देगा। जो शिप मैनेजर्स बैठे हैं उन्होंने बोला यार ये ओनर को मैं सेट करता हूँ, इसको बोलता हूँ भाई मैं तेरे को ज़्यादा प्रॉफिट बना के दूंगा और तेरा टेंशन भी खत्म होगा, तू अपना जहाज मेरे को मैनेज करने दे और बजट भी कम कर दे। तो शिप ओनर जहां पर एक जहाज के लिए दस हज़ार डॉलर पर डे खर्च कर रहा था, वहां पर शिप मैनेजर गया, से X Y Z shipping company गई, बोली ओनर जी ओनर जी आप टेंशन मत लो, आपका जहाज आप मेरे को दे दो, बजट आप अपना हर दिन का आठ हज़ार डॉलर कर दो, मैं आपको पूरा मैनेज करके दूंगा कंपनी, आपका जहाज मैं आपको पूरा मैनेज करके दूंगा, आपके क्रूइंग का सारा मैं ख्याल रखूंगा, सैलरी सब मैं देखूंगा, मैं ये भी देखूंगा कि लोग sign on sign off time पे करें, होटल का स्टे भी मैं देखूंगा, क्वारंटीन भी मैं देखूंगा, पानी टाइम पे पहुंच रहा नहीं पहुंच रहा वो भी मैं देखूंगा, ल्यूब्स भी मैं देखूंगा, स्पेयर भी मैं देखूंगा, बस इतना मुझे पर डे का बजट दो। ओनर वेरी खुश, कहता है भाई मैं तो बिजनेस करने के लिए आया हूं, नहीं तो जहाज मैंने कोई एनजीओ थोड़ी चलाया। तो ओनर बोलता है ओके भाई आज से जहाज मेरा इस शिपिंग कंपनी मैनेज करेगी। ये शिपिंग कंपनी ने आठ हज़ार डॉलर का बजट तो ले लिया, लेकिन अभी शिपिंग कंपनी को अपने लोगों की सैलरी निकालनी है, ये बड़े बड़े ऑफिस बने हुए हैं सिंगापुर में, हांगकांग में, उसकी सैलरी भी निकालनी है। तो यार अब इनका टारगेट होगा कि आठ हज़ार डॉलर पर डे का मेरा बजट है एक जहाज को मैनेज करने का, भाई कम से कम दो हज़ार डॉलर पर डे तो मैं भी कमाऊं, नहीं तो मैं कैसे मैनेज करूंगा इतने लोगों की सैलरी, जो सुपरिटेंडेंट्स रखे हुए हैं, जो टेक्निकल सुपरिटेंडेंट्स रखे हैं, जो फ्लीट मैनेजर्स रखे हैं, जो मीटिंग्स करनी पड़ती है, जो ऑफिसेज का रेंट्स हैं। अब ये सब मैं इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि आज मैं खुद भी एक अकेडमी रन कर रहा हूँ, तो एक एंटरप्रेन्योर के बेसिक से मैं समझ सकता हूँ कि क्या-क्या पर्सपेक्टिव्स रहते हैं। तो उन्होंने बोला भाई अब मेरा बजट हो गया कंस्ट्रेंट करके मात्र छः हज़ार डॉलर या सात हज़ार डॉलर पर डे।
अब नेक्स्ट क्वेश्चन आता है भाई, सबसे पहला सैलरी का पार्ट। सैलरी के पार्ट के अंदर मैं chief engineer, second engineer, chief officer और कैप्टन की सैलरी कम नहीं कर सकता। क्यों? क्योंकि मार्केट स्टैंडर्ड ही है। जैसे ही मैं कम करूंगा दूसरे कंपनीज को जरूरत है वो फट से ले जाएंगे और ये लोग चले भी जाएंगे, क्योंकि डिफरेंस बहुत ज़्यादा दिखता है। अगर मार्केट स्टैंडर्ड है टेन थाउजेंड फाइव हंड्रेड डॉलर्स, मैंने कर दिया नाइन थाउजेंड फाइव हंड्रेड डॉलर्स, जय माता दी हो जाएगी, सब लोग वहां चले जाएंगे और मैं अपना क्रू खो दूंगा। जहाज कैसे चलाऊंगा बिना चीफ और कैप्टन के? जहाज चल ही नहीं सकता। तो मैं वहां पर कटौती नहीं कर सकता। And that is why tell all of you कि फटाफट अपने एग्जाम क्लियर करो, आगे बढ़ो, Chief Engineer कैप्टन बनो, चीफ ऑफिसर सेकंड ईयर बनो, नीचे में कुछ नहीं रखा है, राइट। तो वो क्या करते हैं, उनकी सैलरी नहीं कम करते। तो बजटिंग में कहाँ दिक्कत आई, एयर फेयर्स में सोचते हैं कि लंबी लंबी फ्लाइट्स देते हैं अलग अलग जगह से ताकि पैसे बच जाएं। स्पेयर्स के अंदर कॉस्ट कटिंग करते हैं, अलग अलग जगह वेयर हाउसेस बना दिए हैं ताकि कम टाइम के अंदर सस्ते रेट में स्पेयर्स पहुंच जाएं। बट इसके अलावा फिर उन्होंने बोला कि अब क्या, अब भैया हमें, अब हमारा अपना प्रोग्राम है, हमें कैडेट्स भी चाहिए क्योंकि हमारा इकोसिस्टम ना टूटे। अगर ये कैडेट्स हमारे सिस्टम के अंदर आएंगे तो भैया ये आगे थर्ड ऑफिसर ही बनेंगे, सेकंड ऑफिसर ही बनेंगे, चीफ ऑफिसर हमारे साथ टिके रहेंगे, राइट। लेकिन कैडेट की रिक्वायरमेंट ओनर की तो है नहीं, क्योंकि cadet is not like a safe manning में नहीं आता कि उसके बिना भी जहाज आराम से चलता है। रादर कैडेट की सैलरी है छह सौ डॉलर, पाँच सौ डॉलर, वो जेब से डालनी पड़ेगी। तो अब ये शिपिंग मैनेजर के लिए कंपल्शन हो गया, या तो कैडेट हटा दें और थर्ड ऑफिसर सेकंड ऑफिसर की सैलरी बढ़ा के रखें, राइट, या फिर कैडेट को रखें और कहीं तो सैलरी कम करनी पड़ेगी, कहीं तो बजट करना पड़ेगा उन्हें और कुछ प्रॉफिट भी बनाना पड़ेगा। तो उन्होंने क्या बोला, भैया कैडेट की को तो रखो ही रखो, अपना इकोसिस्टम बना के रखो ताकि वो आ गया है third officer, second officer, third engineer, fourth engineer की सैलरी कम कर दो। लेकिन हाँ, इनके प्रमोशंस का ख्याल रखो। अगर ये अब आगे बढ़ना चाहते हैं, टाइमली प्रमोशंस चाहते हैं, तो अगर अच्छा काम करेंगे, दो जहाज फोर्थ ईयर के मारो थर्ड ईयर बना दो, तीन जहाज थर्ड ईयर मारो मारेंगे सेकंड ईयर बना दो, तो हमारा भी इकोसिस्टम चलता रहेगा और ये लोग भी हमारे साथ जुड़े रहेंगे। So that is how these management shipping companies work. Ownership companies on the other end, जैसे भैया हमारा बजट तो दस हजार डॉलर का था, सैलरी बढ़ा के रखो। बट ओनर्स में क्या होता है, जहाज कम होते हैं, तो वहां पर वेटिंग पीरियड बढ़ सकता है, वहां पर प्रमोशन एस्पेक्ट्स बहुत इंक्रीज हो सकते हैं कि यहां पर एक मैनेजमेंट कंपनी में जहां पर आप दो से तीन कॉन्ट्रैक्ट्स के अंदर आप फोर्थ ईयर थर्ड ईयर बन जाएंगे, वहां पर सकता आपको पांच कॉन्ट्रैक्ट्स करने पड़ जाएं। सो कहीं ना कहीं घुमा फिरा के बात वही आ जाती है। The choice is yours, this is what I personally feel. Again guys, मैं किसी का साइड नहीं ले रहा हूं, दिस इज जस्ट कि मैंने दो तीन शिप मैनेजर्स के लोगों से बात करी और उनका पर्सपेक्टिव यहां पर रखने की कोशिश करी है। सेइंग वन थिंग कि सब लोग यहां पर बिजनेस करने के लिए बैठे हैं, आप लोग भी बिजनेस करने के लिए आए हो, काम कर रहे हो, फोकट में नहीं कर रहे हो, सैलरी ले रहे हो। वो लोग भी बिजनेस कर रहे हैं, ओनर से जहाज ले रहे हैं, उन्हें दिखा रहे हैं कि हम आपको प्रॉफिट देंगे, आपको पैसा बचा के देंगे, और खुद यहां से प्रॉफिट जनरेट करके अपने लोगों की सैलरी निकाल रहे हैं। ओनर अपना जहाज क्यों दे रहा है? क्योंकि शिप ओनर उसे प्रॉफिट दिखा रहे हैं कि भैया तुम्हारा खर्चा कम होगा, तुम्हें प्रॉफिट ज्यादा मिलेगा। So this is how, this is what the true reality is.
सो, हर किसी से कहता हूं इस वीडियो को देख के ये चीज समझिए कि please be loyal to the profession, not to a particular shipping company. जहां पर आपको लगे कि आपके करियर के लिए सबसे सही चॉइस है वहां पर चले जाइए और आगे बढ़ते चले जाइए। There have been some of my friends जिन्होंने एक बहुत ही सीक्रेट shipping company join करी, फटफट प्रमोशन लिया, क्लास टू निकाला सेकंड ईयर, क्लास वन निकाला Chief Engineer, पैसे कुछ नहीं कमाए, लॉन्ग लॉन्ग कॉन्ट्रैक्ट्स किए, एम्प्लॉय ट्रीटमेंट अच्छा नहीं मिला, लेकिन फटाफट चीफ ईयर कैप्टन बन के शोर जॉब पे सेटल हो गए। कुछ मेरे दोस्तों ने एवरेज shipping company join करी, आज वहां पर सेटल्ड है। कुछ ओनर shipping company में गए जो अभी तक चीफ ईयर कैप्टन बने ही नहीं है। So choice is yours, career is yours, but again this is all business, strictly business, no NGO. Thank you very much. जय हिंद, जय भारत, जय माता दी।